हेलो बच्चों, देखिए अभी हम लोग क्लास ग्यारह इकोनॉमिक्स में most very very important objective MCQ question answer को पढ़ेंगे, जो आपके एग्जाम 2024 के लिए वरदान साबित होगी। ये जो क्वेश्चन पेपर है JAC Board Class 11 2020 में पूछा गया था। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक है, सांख्यिकी का पिता यानी फादर ऑफ स्टैटिस्टिक्स किसे कहते हैं? आंसर दो नंबर होगा, गॉटफ्राइड अकेनवाल को। याद रखिएगा, फादर ऑफ स्टैटिस्टिक्स यानी सांख्यिकी का पिता कहते हैं गॉटफ्राइड अकेनवाल को। आंसर दो नंबर होगा। आगे देखिए सवाल नंबर दो, प्राइमरी डाटा यानी प्राथमिक आंकड़े हैं मूल। याद रखिएगा, प्राइमरी डाटा प्राथमिक आंकड़े होते हैं ओरिजिनल, ओरिजिनल यानी मूल आंकड़े। एक नंबर सही उत्तर होगा। आगे देखिए सवाल नंबर थ्री, कॉलम और पंक्तियों के रूप में समकों यानी आंकड़ों की क्रमबद्ध व्यवस्था को कहते हैं सारणियन। सारणी में आंकड़ों को कॉलम और पंक्ति के रूप में क्रमबद्ध व्यवस्था के रूप में सजाया जाता है, सारणियन कहलाएगा। कॉलम और पंक्ति के रूप में सारणी में दिखाया जाता है। तीन का सही उत्तर एक नंबर होगा। आगे देखिए सवाल नंबर चार, बहुलक वह मूल्य है जिसकी आवृत्ति होती है अधिकतम। बहुलक यानी मॉड वह मूल्य होता है जिसकी आवृत्ति अधिकतम होती है, जो किसी आंकड़ों में सबसे सर्वाधिक बार आया हुआ है उसी को बहुलक कहेंगे। बहुलक मतलब सबसे अधिक बार आने वाला पद बहुलक कहलाता है, अधिकतम होगा। चार का तीन। आगे देखिए सवाल नंबर पांच, जब समग्र की प्रत्येक इकाई का अध्ययन किया जाता है तो इसे कहते हैं संगणना अनुसंधान। याद रखिएगा, जब समग्र की सभी इकाई का प्रत्येक इकाई का अध्ययन किया जाएगा तो इसे कहेंगे संगणना विधि, संगणना अनुसंधान। पांच का सही उत्तर एक नंबर होगा। आगे देखिए सवाल नंबर छः, one three five seven nine का अंकगणितीय माध्य होगा। अंकगणितीय माध्य निकालने के लिए सभी पदों को जोड़कर पदों की संख्या से भाग देते हैं। सभी पदों का जोड़ करेंगे और यहाँ पर पांच पद है, पांच से भाग देंगे, सबका जोड़ पच्चीस बटा पाँच हो जाएगा आंसर पाँच। छः का सही उत्तर दो नंबर होगा, पाँच। आगे देखिए सवाल नंबर सेवन, बहुलक निकालिए। बहुलक क्या होता है? किसी दिया गया आंकड़े में सबसे अधिक बार आने वाला पद को बहुलक कहते हैं। यहाँ जो आंकड़ा दिया हुआ है सभी को देखिए, सबसे अधिक बार आया है पाँच, तो बहुलक हो जाएगा पाँच। ठीक है, बहुलक को मॉड कहते हैं इंग्लिश में, बहुलक यानी मॉड। सबसे अधिक बार पाँच आया है, आंसर होगा चार नंबर पाँच। आगे देखिए सवाल नंबर आठ, माध्यिका की गणना के लिए श्रेणी को व्यवस्थित किया जाता है आरोही क्रम में, अवरोही क्रम में, किसी भी क्रम में, दोनों होगा। ठीक है, माध्यिका की गणना के लिए श्रेणी को आरोही या तो अवरोही किसी भी क्रम में, दोनों क्रम में व्यवस्थित कर सकते हैं। आंसर तीन नंबर होगा, दोनों।
आगे देखिए सवाल नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नौ को पढ़िए समझिए। निम्न आंकड़ों का विस्तार गुणांक क्या होगा? देखिए ये जो आंकड़ा दिया है चौबीस, तीस, चौसठ, पचास, चौंतीस, बहत्तर, इसका विस्तार गुणांक निकालना है। विस्तार गुणांक क्या होता है? Largest value minus smallest value बटा largest value plus smallest value. अधिकतम मूल्य बहत्तर है, न्यूनतम मूल्य चौबीस है, तो अधिकतम माइनस न्यूनतम बटा अधिकतम प्लस न्यूनतम, यानी बहत्तर माइनस चौबीस बटा बहत्तर प्लस चौबीस, मतलब अड़तालीस बटा छियानवे, यानी एक बटा दो, जीरो पॉइंट पाँच सही उत्तर होगा। नाइन का सही उत्तर चार नंबर, जीरो पॉइंट पाँच। आगे देखिए सवाल नंबर दस, टेन पढ़िए। सहसंबंध गुणांक सदैव होता है माइनस वन और प्लस वन के बीच। सहसंबंध गुणांक का सीमा होता है, सहसंबंध गुणांक सदैव होगा माइनस वन और प्लस वन के बीच। सही उत्तर तीन नंबर होगा। आगे देखिए सवाल नंबर ग्यारह, इलेवन पढ़िए। यदि बहुलक सोलह और समांतर माध्य बीस पॉइंट टू है तो माध्यिका क्या होगा? माध्य माध्यिका बहुलक में संबंध होता है, बहुलक बराबर थ्री माध्यिका माइनस टू माध्य। यहाँ बहुलक सोलह है, समांतर माध्य बीस पॉइंट टू है, माध्यिका निकालना है। वैल्यू को पुट कीजिए, माध्यिका आएगा अठारह पॉइंट आठ, एटीन पॉइंट एट, आंसर होगा तीन नंबर, ग्यारह का तीन। आगे देखिए सवाल नंबर बारह, निर्देशांक का गुण है तुलना का आधार, प्रतिशत का आधार, संख्या द्वारा प्रदर्शित, इनमें सभी होगा। बारह का सही उत्तर इनमें सभी, निर्देशांक का सभी गुण है, इनमें सभी गुण है। आगे देखिए सवाल नंबर तेरह, वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? एडम स्मिथ। याद रखिएगा, प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स बोलेगा तो मार्शल होगा, लेकिन वेल्थ ऑफ नेशन बोलेगा धन का विज्ञान तो एडम स्मिथ होगा। आगे देखिए सवाल नंबर चौदह, फोर्टीन पढ़िए। चतुर्थक विचलन का सूत्र है क्वार्टाइल डिविएशन। क्वार्टाइल डिविएशन चतुर्थक विचलन का सूत्र होता है Q three minus Q one बटा दो, Q three minus Q one बटा दो। चार नंबर सही उत्तर होगा, चार। आगे देखिए सवाल नंबर पंद्रह, यदि सिग्मा एक्स पचास एवं एन पाँच है तो एक्स बार का मान क्या होगा? एक्स बार समांतर माध्य बराबर होता है सिग्मा एक्स बटा एन, पचास बटा पाँच यानी दस होगा। सही उत्तर तीन नंबर दस। आगे देखिए सवाल नंबर सोलह, सिक्सटीन पढ़िए। एक श्रेष्ठ प्रश्नावली के गुण है, एक श्रेष्ठ प्रश्नावली के निम्नलिखित में कौन सा गुण है खोजिए। सरलता, प्रश्नों का उचित क्रम, प्रश्नों की सीमित संख्या, इनमें सभी होगा। सोलह का चार होगा। श्रेष्ठ प्रश्नावली के यहाँ पर सभी गुण है, इनमें सभी चार नंबर। आगे देखिए सवाल नंबर सत्रह, सेवेंटीन पढ़िए। किनके सूत्र को सूचकांक निर्माण के लिए आदर्श माना जाता है? फीसर का सूत्र को, फीसर का सूत्र को आदर्श सूत्र कहते हैं, आदर्श माना गया है। सत्रह का दो नंबर। आगे देखिए सवाल नंबर एट्टीन, अठारह पढ़िए। आंकड़ों का चित्रमय प्रदर्शन कहलाता है प्रस्तुतिकरण, प्रस्तुतिकरण होगा, याद रखिएगा। आंकड़ों को जब चित्र के द्वारा दंड चित्र, आयत चित्र, वृत्त चित्र में प्रदर्शित करते हैं तो कहलाता है प्रस्तुतिकरण। अठारह का तीन। आगे देखिए सवाल नंबर उन्नीस, नाइनटीन पढ़िए।
सामान्यतः मुद्रा स्फीति के परिकलन में किसका प्रयोग होता है? मुद्रा स्फीति यानी महंगाई, तो महंगाई किसके लिए होता है? उपभोक्ता के लिए। महंगाई जो दिखता है, वस्तु का दाम जो बढ़ रहा है, तो महंगाई किसको मालूम होता है? उपभोक्ता के लिए। तो मुद्रा स्फीति यानी महंगाई के परिकलन में उपभोक्ता कीमत सूचकांक का प्रयोग होगा। उपभोक्ता कीमत सूचकांक 19 का दो। आगे देखिए सवाल नंबर 20, 20 पढ़िए। स्पीयरमैन का सहसंबंध गुणांक का सूत्र है। स्पीयरमैन का सहसंबंध गुणांक का सूत्र है। चारों ऑप्शन देखिए, सही उत्तर होगा एक नंबर, 20 का होगा एक नंबर सही उत्तर, ठीक है। आर बराबर one minus six sigma D square बटा N into N square minus one. Spearman का सहसंबंध गुणांक का सूत्र होगा, सही होगा एक नंबर, ऑप्शन एक सही उत्तर। आगे देखिए 21, 21 पढ़िए। न्यायादर्श के आकार के बढ़ने पर त्रुटि घटती है, याद रखिएगा, न्यायादर्श के आकार के बढ़ने पर त्रुटि घटती है, 21 का एक नंबर होगा। आगे देखिए 22, 22, नाबार्ड कब स्थापित हुआ? 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को। नाबार्ड स्थापित हुआ 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को, एक नंबर सही उत्तर। आगे देखिए सवाल नंबर 23, भारतीय योजना आयोग कब गठित हुआ था? 15 मार्च 1950 को। योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को हुआ था, सही उत्तर दो नंबर। आगे देखिए सवाल नंबर 24, 24, हरित क्रांति का जनक कौन है? M S Swaminathan. M S Swaminathan हरित क्रांति के जनक हैं, जो उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में आया था हरित क्रांति। आगे देखिए सवाल नंबर 25, 25 पढ़िए। 1956 की औद्योगिक नीति में उद्योग को कितने वर्गों में बांटा गया था? तीन भाग में, दो भाग में नहीं, तीन भागों में। छोटे यानी लघु उद्योग, मध्यम उद्योग, बड़े उद्योग, ठीक है, लघु मध्यम बड़े, तीन भागों में उद्योग को बांटा गया था। 25 का एक नंबर सही उत्तर। आगे देखिए सवाल नंबर 26, 26, गरीबी का दुष्चक्र किसने दिया? रेगनार नकरसे ने। रेगनार नकरसे ने गरीबी का दुष्चक्र रेगनार नकरसे ने दिया, 26 का चार। आगे देखिए सवाल नंबर 27, 27, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना किस वर्ष हुई? 1975 में। 1975 में, 1975 में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक का स्थापना हुआ था। आंसर तीन नंबर। आगे देखिए 28, 28 पढ़िए। मानव संसाधनों के विकास के लिए आवश्यकता है शिक्षा की। मानव संसाधन के विकास के लिए आवश्यकता है शिक्षा की, अनुशासन की, सच्चाई की, नैतिकता की, ये सभी शिक्षा के अंदर आता है। तो महत्वपूर्ण आवश्यकता होगा शिक्षा की, 28 का तीन। आगे देखिए सवाल नंबर 29, 29 पढ़िए। श्रम बल एवं कार्य बल में अंतर होता है। श्रम बल मतलब जो श्रमिक कार्य कर सकता है, जो आदमी काम कर सकता है उसे श्रमिक या श्रम बल कहते हैं, और जो वर्तमान में वास्तव में कार्य कर रहा है उसे कार्यबल कहते हैं। श्रम बल श्रमिक जो काम कर सकता है, कार्यबल जो वर्तमान में वास्तव में कार्य कर रहा है। तो श्रम बल एवं कार्यबल में अंतर होता है। क्या होगा? बेरोजगार श्रम, श्रम बल जो कार्य कर सकता है, कार्यबल जो कार्य कर रहा है, तो दोनों में अंतर क्या कहलाएगा? बेरोजगार श्रम, यानी कुछ श्रमिक है जो कार्य नहीं कर रहा है, बेरोजगार कहलाएगा। उनतीस का तीन।
आगे देखिए सवाल नंबर तीस, थर्टी पढ़िए। मुद्रा स्फीति की स्थिति में वस्तु का मूल्य, मुद्रा स्फीति यानी महंगाई, महंगाई में वस्तु का मूल्य बढ़ता है, वस्तु का मूल्य बढ़ता है और मुद्रा का मूल्य घटता है। मुद्रास्फीति महंगाई में वस्तु का मूल्य बढ़ जाता है और मुद्रा का मूल्य घट जाता है। तीस का एक। आगे देखिए सवाल नंबर थर्टी वन, इकतीस। एक सूचक जो किसी देश के विकास को मापता है वह है H D I, human development index, मानव विकास सूचकांक। ठीक है, किसी देश के विकास को मापता है H D I, human development index, मानव विकास सूचकांक। आंसर होगा चार नंबर। आगे देखिए सवाल नंबर बत्तीस, थर्टी टू, यातायात किस प्रकार की आधारिक संरचना का अंग है? यातायात होगा आर्थिक, यातायात से देश का आर्थिक विकास होता है। बोलेगा सामाजिक तो होगा शिक्षा स्वास्थ्य, बोलेगा आर्थिक तो होगा यातायात ऊर्जा, ये सब होगा। ठीक है, आगे देखिए सवाल नंबर तैंतीस, थर्टी थ्री पढ़िए। सतत विकास का अर्थ है, सतत विकास का शर्त है, सतत विकास की शर्त है प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण, सही है, प्रदूषण रहित विकास सही है, जीवन गुणवत्ता सही है, इनमें सभी होगा। सतत विकास की शर्त है कि अर्थव्यवस्था का विकास करना है लेकिन प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करके, जीवन गुणवत्ता में सुधार करके, प्रदूषण रहित विकास करके, इनमें सभी होगा। तैंतीस का चार। आगे देखिए सवाल नंबर चौंतीस, थर्टी फोर, विश्व में सर्वाधिक आबादी वाला देश है चीन। अभी नया डाटा अपडेट नहीं हुआ है, नहीं तो भारत होगा। विश्व में सर्वाधिक आबादी वाला देश है, पहले के डाटा के अनुसार चीन होगा। ठीक है, पहले का जो डाटा है उसके अनुसार चीन होगा। आंसर दो नंबर। आगे देखिए सवाल नंबर पैंतीस, थर्टी फाइव पढ़िए, पैंतीस, भूतापीय ऊर्जा है, भूतापीय ऊर्जा है गैर परंपरागत ऊर्जा जो कुछ साल पहले से यूज हो रहा है। भूतापीय ऊर्जा गैर परंपरागत ऊर्जा है। आंसर दो नंबर। आगे देखिए छत्तीस, थर्टी सिक्स पढ़िए। श्वेत क्रांति का जनक है, श्वेत क्रांति का जनक है डॉक्टर कुरियन, याद रखिएगा, श्वेत क्रांति का जनक है डॉक्टर कुरियन। ठीक है, 1970 में आया था श्वेत क्रांति, जनक है डॉक्टर कुरियन। आंसर तीन नंबर होगा, तीन नंबर। आगे देखिए सैंतीस, थर्टी सेवन, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना संबंधित है यातायात से। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना संबंधित है यातायात से। हमारे देश के जो पथ परिवहन मंत्री है नितिन गडकरी, नितिन गडकरी का सपना है कि भारत के सभी महानगर बड़े शहरों को फोर लाइन चार लाइन सड़क से जोड़ना है, जिसे स्वर्णिम चतुर्भुज योजना कहते हैं, जो परिवहन यानी यातायात से, ट्रांसपोर्ट से संबंधित है। सैंतीस का तीन। आगे देखिए अड़तीस, थर्टी एट पढ़िए। नवरत्न क्या है? नवरत्न क्या है? सार्वजनिक उपक्रम है। भारत में आठ नवरत्न कंपनियां हैं जो सार्वजनिक उपक्रम है। अड़तीस का दो नंबर होगा।
आगे देखिए उनचालीस थर्टी नाइन, विश्व निर्यात में भारत का हिस्सा है one point seven percent, one दशमलव सेवन परसेंट, ठीक है। विश्व निर्यात में भारत का हिस्सा है एक दशमलव सात प्रतिशत। बोलेगा आयात तो होगा टू पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। आयात करता है दो प्रतिशत से अधिक, दो दशमलव पाँच परसेंट, लेकिन निर्यात है एक दशमलव सात प्रतिशत। आंसर होगा तीन नंबर। आगे देखिए अंतिम क्वेश्चन चालीस, दो हज़ार बीस का अंतिम क्वेश्चन पढ़िए। पाकिस्तानी अर्थव्यवस्था का स्वरूप है मिश्रित। भारत और पाकिस्तान में मिश्रित अर्थव्यवस्था वर्तमान में है। मिश्रित अर्थव्यवस्था जहां निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्र दोनों मिलकर देश चलाता है। निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्र यानी सरकार एवं पूंजीपति दोनों मिलकर देश को विकास कर रहा है, देश को डेवलप करता है, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर कमेंट कीजिए। वीडियो को सबको जल्दी जल्दी दोस्तों को शेयर कीजिए। Thank you.